Hello friends, I am Radhakant and today we will discuss about history of computer. तो कंप्यूटर के इतिहास के बारे में आज देखेंगे कि पहले ज़माने में जो हमारे पूर्वज थे कौन कौन सा चीज़ का इस्तेमाल करके वो जो भी गिनना होता था वो गिनते थे और कैसे करके कंप्यूटर धीरे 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 आया है। थे पहले ज़माने कौन कौन सा चीज़ इस्तेमाल करते थे कुछ भी गिनने के लिए, तो उसी के बारे में ही आज हम देखेंगे। तो पहला जो काउंटिंग डिवाइस था वो हमारे पूर्वज ही यूज किए थे और वो छड़ी का, पत्थर का और बोन्स का इस्तेमाल करके जो भी गिनती करना होता था वो करते थे। ऐसे अनेक हड्डियाँ हैं जो हमें आज भी देखने के लिए मिलती है। तो उनमें से एक हड्डी है जिसका नाम है लेबोम्बो बोन। माना जाता है कि करीबन तैंतालीस हज़ार साल पुरानी बोन है ये, और ये बोन बबून के बबून के फिबुला से बनाया हुआ है और इसमें कुछ कार मेकिंग किया गया है, कुछ पैटर्न जैसे 29 कार मेकिंग किया गया है, जो पहले ज़माने में हमारा पूर्वज इसे इस्तेमाल करके गिनती किया करते थे। ये बोन अफ्रीका और स्वाजीलैंड के बीच में एक माउंटेन है जिसका नाम है लेबोम्बो माउंटेन, वहाँ से ये बोन रिकवर किया गया था। और ऐसे ही एक बोन है जिसका नाम है इसांगो बोन। तो जब बेल्जियन के एक जियोलॉजिस्ट सेमलिकी वैली में एक्सप्लोरिंग कर रहे थे, उस टाइम ये बोन उद्धार किया गया था, जो कि वोल्केनो इरप्शन के द्वारा मिट्टी के नीचे दब गया था। तो माना जाता है कि करीबन ये बीस हज़ार साल पुरानी बोन है, जो कि पहले ज़माने में इन बोन को हमारे पूर्वज इस्तेमाल करते थे, कार मेकिंग करके जो भी गिनना होता था वो गिना करते थे। हिस्ट्री के बारे में तो जान ली हम कि पहले ज़माने में हमारा जो पूर्वज थे और प्रिमिटिव पीपल कौन कौन सा चीज़ यूज करते थे गिन गिनती करने के लिए। अभी देखेंगे कि उसके बाद कौन कौन सा जो मशीन है आ, आया गिनती करने के लिए, काउंटिंग करने के लिए कौन कौन सा मशीन आया, हम एक एक करके उसे देखेंगे। तो पहले में है हमारा Abacus. माना जाता है कि कंप्यूटर का इतिहास यहीं से ही शुरू हुई थी, Abacus से। तो और इसको एक चाइनीज़ साइंटिस्ट चार हज़ार साल पहले ही बनाए थे। और Abacus में ये कुछ एक लकड़ी का फ्रेम होता था और इसमें ये लोहे का रड लगा होता था और उसमें लकड़ियों का गोली, इसको हाथ के सहारे ऊपर नीचे करके जो भी गिनती करना होता था वो गिनते थे पहले ज़माने में। अच्छा, ये तो जान गए कि Abacus का क्या काम क्या है, कैसे करके गिना करते थे Abacus का यूज करके। लेकिन Abacus का जो Abacus का है जन्म क्यों हुआ, मतलब आया क्यों? तो पहले ज़माने में जो भी गिनती, पहले ज़माने में नंबर तो नहीं था गिनने के लिए, जो भी गिनती करना होता था तो हमारा फिंगर जो है टेन फिंगर में हम दस तक कोई भी चीज़ को गिन सकते हैं। उससे ज़्यादा चीज़ को गिनने के लिए जो मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि हड्डियों या छड़ी या पत्थर का इस्तेमाल करके वो गिनती किया करते थे। और पत्थर और छड़ी के सहारे और भी ज़्यादा बड़ा नंबर हो तो गिनना थोड़ा मुश्किल हो जाता था उस टाइम। तो पहले जो व्यवसायी थे वो कुछ भी ख़रीदा करते थे या बेचा करते थे तो उन्हें उनका हिसाब या टैली करना होता था, कितना आ गया, कितना ख़रीदे हैं, कितना बेचे हैं। तो उनको एक पोर्टेबल डिवाइस चाहिए था जिसको पकड़ के वो जा सके और जहाँ भी टैली करना होता था वहाँ पे टैली कर पाएँ। तो इसीलिए ही Abacus का, Abacus को बनाया गया था, क्योंकि आसानी से उसको पकड़ के जहाँ भी ले पाएँ वो, और जो भी टैली करना होता था उनको या गिनना होता था वो आसानी से गिन पाए। तो इसीलिए ही Abacus का जन्म हुआ था और बनाया गया था। नेपियर बोन्स, तो ये एक मैनुअली ऑपरेटेड कैलकुलेटिंग डिवाइस था जिसको हम हाथ के इस्तेमाल करके हम कैलकुलेटिंग कर पाते थे उस टाइम। तो ये जॉन नेपियर के द्वारा बनाया गया था, उसीलिए इसका नाम है नेपियर बोन्स। ये लैटिस मल्टीप्लिकेशन ऊपर बेस्ड है और जिसे हम रैप्डोलॉजी भी बोलते हैं। इसको ये बना था हमारा हड्डी, इभोरी और धातु, इन सब का मिश्रण करके बनाया गया था इसको। और ये इभोरी या टक्स भी बोल सकते हैं इसको। तो इस, इसका इस्तेमाल करके बनाया गया था नेपियर बोन को। तो माना जाता है कि ये उस टाइम का पहला मशीन है जिसमें दशमलव पॉइंट का यूज किया गया था।
पास्कालाइन, तो ये बनाया गया था एक फ्रेंच मैथमेटिशियन और फिलोसोफर ब्लेज पास्कल के द्वारा बिटवीन 1642 से 1644 के बीच में ये बनाया गया था। पास्कालाइन को एडिशन मशीन और एरिथमेटिक मशीन भी कहा जाता है। तो ये मशीन पास्कल अपने पिताजी के लिए बनाए थे, क्योंकि उनके पिताजी एक टैक्स अकाउंटेंट थे, तो उनको गिनती करने में या परेशानी होती थी, उसीलिए वो अपने पिताजी को मदद करने के लिए ही पास्कालाइन बनाए थे। तो ये एक लकड़ी का बॉक्स जैसे है जिसमें कुछ सीरीज ऑफ गियर लगे हैं, आप देख सकते हैं सीरीज ऑफ गियर लगाया गया है इसमें, ये सब गियर है। तो जब एक बार एक गियर घूमता था, उसके साथ वो जो बाजू वाला होता था गियर वो भी घूमता था। तो इसी तरह ये डिवाइस जो भी कैलकुलेशन करना होता था परफॉर्म करती थी इसी तरह से। स्टेप्ड रेकोनर और जिसे हम बोलते हैं लेबनीज व्हील, तो ये एक जर्मन मैथमेटिशियन और फिलोसोफर गॉटफ्राइड विल्हेम लेबनीज के द्वारा बनाया गया था सोलह सौ तिहत्तर को। और वो पास्कल का जो पहले वाला मशीन था उसको इम्प्रूव करके ये मशीन बनाए थे। तो क्या इम्प्रूव किया गया था इसमें? इम्प्रूव ये हुआ था कि जो पहले वाला पास्कल का मशीन था उसमें सीरीज ऑफ गियर लगाया गया था और एक गियर घूमने से, एक घूमने से दूसरा वाला जो होता था वो भी घूमता था, और इसी तरह से वो जो अरिथमेटिक ऑपरेशन है वो परफॉर्म करते थे। लेकिन यहाँ पे गियर की जगह में लगा दिया गया फ्लूटेड ड्रम। डिफरेंस इंजन, तो ये 1820 सेंचुरी को बनाया गया था चार्ल्स बाबेज के द्वारा, जो कि फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर के नाम से जाने जाते हैं। इसमें न्यूमेरिकल टेबल प्रिपेयर किया जाता था और इसमें एक न्यूमेरिकल टेबल बनाने के लिए एक टेक्निक यूज होता था, तो उसे बोलते हैं मेथड ऑफ डिफरेंस। तो जो टेबल बनता था वो टेबल आज के ज़माने में नेविगेशन और एस्ट्रोनॉमी के लिए यूज किया जाता है। और ये एक ऐसा मशीन था जो कि कोई भी अरिथमेटिकल ऑपरेशन को कंप्यूट करके वो इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर करता था। एनालिटिकल इंजन, ये मशीन चार्ल्स बेबेज के द्वारा ही बनाया गया था 1830 को, और इसमें कोई भी मैथमेटिकल ऑपरेशन को सॉल्विंग करने का कैपेसिटी था इसमें। और इसमें इनपुट देने के लिए पंच कार्ड का यूज किया जाता था।
माना जाता है कि this is the first digital computer in the world. ये दुनिया में सबसे पहला डिजिटल कंप्यूटर है जिसमें आज के ज़माने के कंप्यूटर में जो भी लॉजिक होते हैं या जो भी मेजर प्रिंसिपल होते हैं उस टाइम में ये एनालिटिकल इंजन में सब लिखा गया था। Unfortunately, because of lack funding, the analytical engine was never built while Babbage was alive. Funding के चलते ये जो एनालिटिकल इंजन है वो बाबेज के द्वारा तो कंप्लीट नहीं हो पाया, तो उनके जो यंगेस्ट सन थे वो कुछ पोर्शन को कंप्लीट किए थे और कंप्लीट करने के बाद वो एनालिटिकल इंजन में बेसिक कैलकुलेशन परफॉर्म हो पाया। टेबुलेटिंग मशीन, तो ये मशीन हरमन होलरिथ के द्वारा बनाया गया था 1890 को। और हरमन होलरिथ का जन्म फरवरी उनतीस अठारह सौ साठ को हुआ था। और ये मशीन बनाने का मकसद ये था कि उस time in 1890 the US government had a problem with the national population growing rapidly. तो यूएस का जो पॉपुलेशन है तेज़ी से ग्रो हो रहा था, तो उसको काउंट कर, करने के लिए मतलब ऐसे हाथ से अगर हैंड काउंटिंग करें तो हम ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो ये एक चिंता का विषय था उस टाइम। तो जो पॉलिसी मेकर थे वो चिंतित हो गए कि कैसे करके ये काम को जो है सेंसस रिपोर्ट को टेबुलेट किया जाए जल्दी। तो फिर सब जो साइंटिस्ट थे वो उसका सॉल्यूशन ढूँढने में लगे कि कैसे करके हम जो यूएस का सेंसस है उसको जल्दी से टेबुलेट कर पाएँ। तो फिर एक दिन हरमन होलरिथ ट्रेन में जा रहे थे और जो टिकट कलेक्टर है उसका नज़र, उसका पंचिंग कार्ड के ऊपर नज़र गया हरमन होलरिथ। वहीं से उनको आइडिया आया कि पंचिंग कार्ड में जो भी सेंसस रिपोर्ट है उसको लिया जाएगा और बाद में पंचिंग कार्ड सबको कलेक्ट करके टेबुलेटिंग मशीन में रीड किया जाएगा। तो इसी तरह से टेबुलेटिंग मशीन बनाने का उनका आइडिया आया और वो बनाए। और 1888 को पहले टाइम के लिए कुछ फेडरल गवर्नमेंट ऑफिस में लगाया गया था।
डिफरेंशियल एनालाइजर, तो ये पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था जो यूनाइटेड स्टेट में 1930 को इंट्रोड्यूस किया गया था। ये एनालॉग डिवाइस था जो कि वेनेवर बुश के द्वारा बनाया गया था और ये इस मशीन में वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया गया था। इलेक्ट्रिकल सिग्नल को स्विच करके कैलकुलेशन परफॉर्म करने के लिए लगाया गया था वैक्यूम ट्यूब को। It could do 25 calculation in few minutes. तो ये कम ही समय में 25 कैलकुलेशन कर पाती थी। मार्क वन, तो ये होवर्ड आइकेन के द्वारा बनाया गया था जो कि एक अमेरिकन फिजिक्स थे। बाद में 1944 को आईबीएम के साथ मिलके पार्टनरशिप करके ये मार्क वन को कंप्लीट किया गया था। और ये था 50 फीट और कह सकते हैं हम 15 मीटर लंबाई इसका था और वज़न करीबन 5 टन के आसपास, और इसमें seven lakhs fifty thousand separate parts थे जो कि लगाया गया था इसमें। Thank you for watching.